नमस्कार साथियों, मैं हूं priyobharat, dozume civil engineering में आप सभी का स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का जरूर प्रेस करें कि dozume civil engineering का एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। साथियों, workability of concrete के बारे में आप सभी वाकिफ हैं। workability of concrete क्या है? मोटा मोटी भाषा में आप समझिए कि concrete का जो कर्म क्षमता है उसको हम लोग जानते हैं workability of concrete के बारे में। workability जो है concrete का वो बहुत सारा फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है, जैसे एग्रीगेट का साइज हो गया, यानी कि कोर्स एग्रीगेट, कोर्स एग्रीगेट का साइज, कोर्स एग्रीगेट का शेप, कोर्स एग्रीगेट का proportion, water cement ratio, cement का कंडीशन, सीमेंट का टाइप, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सीमेंट बहुत प्रकार का है। ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट है, पोजोलाना पोर्टलैंड सीमेंट है, सुपर सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट है, कलर सीमेंट है। तो इन सारी चीजों के ऊपर और फाइन एग्रीगेट का फाइननेस मॉड्यूलस के ऊपर भी डिपेंड करता है workability of concrete. अब देखिए, workability जितना बढ़ेगा स्ट्रेंथ उतना घटेगा, क्योंकि workability बढ़ाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, या कर, या मतलब काम करने में आसानी किस कैसे हो सकता है। अगर आप एंगुलर शेप कोर्स एग्रीगेट के जगह अगर आप राउंड शेप कोर्स एग्रीगेट अगर आप यूज करते हो तो इन that case workability जो होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। और अगर आप स्टिफ concrete बनाते हो, थोड़ा हार्ड मिक्स बनाते हो, तो क्या हो जाएगा, workability घट जाएगा। यानी कि workability जितना बढ़ रहा है उतना ही स्ट्रेंथ घट रहा है। अच्छा भाई, concrete जो है बेसिकली तीन प्रकार का है। क्या क्या? नॉमिनल मिक्स, स्टैंडर्ड मिक्स और हाई मिक्स। नॉमिनल मिक्स में पांच concrete आता है, स्टैंडर्ड में पांच और हाई में पांच। क्या क्या? M five, M seven point five, M ten, M fifteen और एम ट्वेंटी, ये है नॉमिनल मिक्स में। स्टैंडर्ड मिक्स में क्या है? M twenty five, M thirty, M thirty five, M forty, M forty five, ये स्टैंडर्ड मिक्स में है। M fifty, M fifty five, M sixty, M sixty five और एम सेवेंटी, ये हाई मिक्स में है। तो बेसिकली एम फाइव से लेकर एम थर्टी तक इसका रेशियो हमको पता है। रेशियो क्या है भाई? देखिए, आपको तीन चीजें याद रखनी है। क्या क्या? पहला है आपको नॉमिनल मिक्स याद रखना है, नॉमिनल मिक्स। दूसरा है आपका स्टैंडर्ड मिक्स, स्टैंडर्ड मिक्स आपको याद रखना है। और तीसरा और लास्ट है मेरा हाई मिक्स। ये तीन प्रकार का मिक्स से हम लोग concrete डिजाइन करते हैं। तो नॉमिनल मिक्स जो है, नॉमिनल मिक्स में M five, M ten, M fifteen, M twenty और M twenty five, sorry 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 ये एम M five, M seven point five, M ten, M fifteen और एम ट्वेंटी। तो ये जरा, ये जितना मिक्स है एक दो तीन चार पांच, एम फाइव से लेकर एम ट्वेंटी तक ये पांच मिक्स जो है ये नॉमिनल मिक्स में आता है। अब M twenty five, M thirty, M thirty five, M forty और एम फोर्टी फाइव, ये जो मिक्स है ये स्टैंडर्ड मिक्स में आता है। M fifty, M fifty five, M sixty, M sixty five और एम सेवेंटी, ये पांच मिक्स जो है ये बेसिकली हमारा आता है हाई मिक्स में। अब एक चीज आपको समझना होगा, याद रखना होगा कि बहुत बार क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि रेशियो क्या है मिक्स का, concrete का मिक्स डिजाइन रेशियो क्या है। तो आप इतना जान लीजिए एम फाइव का क्या है, एम फाइव का रेशियो है one is to five is to ten, यानी कि वन रेशियो जो है, one is represent the amount of cement, five represent the amount of fine aggregate और sand, and ten represent the coarse aggregate amount. Okay, अब यहां से आप फाइन एग्रीगेट से एक एक घटाते जाइए। एम सेवन पॉइंट फाइव के लिए क्या हो जाएगा, इससे एक कम कर दीजिए, one is to four is to eight, ये हो गया मेरा M seven point five. M ten के लिए क्या हो जाएगा, यहां से एक और कम कर दीजिए, one is to three is to six, ये हो जाएगा मेरा एम टेन। अब देखिए फाइन एग्रीगेट जितना होगा कोर्स एग्रीगेट उससे दुगना होगा, इंटू टू, जितना फाइन एग्रीगेट होगा कोर्स एग्रीगेट उससे दुगना होगा। तो एम फाइव के लिए बस याद रखिए, यहां भी पांच यहां भी पांच, तो one is to five is to ten, minus one कर दीजिए एम सेवन पॉइंट फाइव के लिए one is to four is to eight, four से और माइनस कर दीजिए एम टेन के लिए one is to three is to six. अब यहां से फिर एक माइनस कर दीजिए, निकल जाएगा एम फिफ्टीन का कितना, one is to two is to four. अब एम ट्वेंटी के लिए क्या है, अब यहां से पॉइंट फाइव घटाना होगा एम ट्वेंटी के लिए, कितना, one is to one point five is to three. अब एम ट्वेंटी फाइव के लिए कितना होगा, यहां से फिर पॉइंट फाइव कर दीजिए, one is to one is to two. बहुत बार एम थर्टी का भी निकल जाता है, लेकिन बेसिकली एम थर्टी में यूज करना पड़ता है एडमिक्सचर। तो यहां पे हो जाएगा one is to one, zero point five is to one.
ठीक है, ये हो जाता है बहुत बार। लेकिन ये देखा गया है कि एम थर्टी का स्ट्रेंथ जो है, एम थर्टी का स्ट्रेंथ अचीव करने के लिए हमको यूज करना पड़ता है एडमिक्सचर। ठीक है, अब एडमिक्सचर बहुत प्रकार का होता है, क्या क्या है, एक्सेलरेटर है, रिटार्डर है, एयर एंटर एडमिक्सचर है, इस तरह के बहुत सारा एडमिक्सचर है मेरे पास। बेसिकली दो एडमिक्सचर जो है ये फेमस है, क्या क्या है, एक्सेलरेटर और रिटार्डर। एक्सेलरेटर यानी कि एक्सेलरेट कर देता है, क्या चीज को एक्सेलरेट कर देता है, जो रिटार्डर क्या करता है, सेटिंग टाइम को रिटायर्ड कर देता है। एक्सेलरेटर क्या करता है, सेटिंग टाइम को एक्सेलरेट कर देता है। यानी कि रिटार्डर अगर आप यूज करेंगे, अगर जो 30 मिनट में सेट होना था, जो concrete मेरा 30 मिनट में जमने वाला था, वो concrete जो है स्लो हो जाएगा, रिटायर्ड हो जाएगा। और अगर एक्सेलरेटर आप यूज करते हो, बेसिकली एक्सेलरेटर कहां पे इस्तेमाल किया जाता है, बेसिकली एक्सेलरेटर यह इस्तेमाल किया जाता है अंडर वाटर कंक्रीटिंग के लिए, जहां पे आप पंप इस्तेमाल करके, पंपिंग करके आप पानी को बाहर निकालते हो, और in that case you have to use accelerator admixture for, uh, speeding up the initial setting time. ठीक है, तो यहां तक आप समझ गए। लेकिन, लेकिन कर्म क्षमता कितना है, कोई भी concrete का workability कितना है, आप मान लीजिए आप कोई भी ग्रेड का एक स्ट्रेंथ बनाएं, अब उस स्ट्रेंथ तो अचीव कर गया बहुत बार, लेकिन ये देखा गया है कि workability ज्यादा होने पर क्या हो सकता है, workability ज्यादा यानी कि वाटर सीमेंट रेशियो ज्यादा हो सकता है, आप वाटर ज्यादा डाल दिए हो, या फिर हो सकता है साइज एग्रीगेट में कुछ गड़बड़ी हो गया हो। तो ये एक फील्ड टेस्ट है, बहुत सारा workability चेक करने के लिए हमारे पास बहुत सारा मेथड है। क्या क्या मेथड है? नंबर वन मेथड है प्रेफरेबल जो है वो है slump test method. Number one जो है slump test मेथड है। नंबर टू क्या है, कंपैक्टिंग फैक्टर टेस्ट है, कंपैक्टिंग फैक्टर टेस्ट है। Number two compacting factor test है। नंबर थ्री क्या है, वीबी टेस्ट है, वीबी टेस्ट है। नंबर फोर क्या है, फ्लो टेबल टेस्ट है, ठीक है, फ्लो टेबल टेस्ट है। तो बेसिकली ये चार प्रकार का टेस्ट जो है ये प्रेफरेबल है, और भी बहुत सारा का टेस्ट होता है, लेकिन बेसिकली ये चार प्रकार का टेस्ट है, slump test है, कंपैक्टिंग फैक्टर टेस्ट है, वीबी टेस्ट है और फ्लो टेबल टेस्ट है। तो आज हम लोग जानने वाले हैं slump test के बारे में। तो slump test जानने से पहले आपको ये जानना होगा कि स्लम्प एपरेटस क्या क्या है, स्लम्प एपरेटस क्या क्या है। आप चाहें तो प्रीवियस वीडियो को आप, अ, पॉज करके इसको आप, अ, एक, अ, इमेज आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि इस आप, अ, उसका नोटिफिकेशन रेशियो कितना है, कितना सारा रेशियो में होता है आपका concrete, ये सारा आप नोट डाउन कर सकते हो। बेसिकली देखिए slump cone जो है ये एक प्रकार का कोन है। आप, आपको कोन समझाने के लिए मैंने एक घर से चुरा के लाया है। बेसिकली एक बाल्टी शेप का होता है, ठीक है, ये एक बाल्टी शेप का चीज होता है स्लम्प, स्लम्प कोन जो है, ठीक है, जिसका टॉप डाया इसके ये है इसका टॉप, क्योंकि इसके ऐसे उल्टा करके रखा जाता है, तो इसका टॉप डाया जो है ये 10 सेंटीमीटर होता है, बॉटम डाया ये नीचे रहेगा ऐसे, बॉटम डाया जो होगा ये 20 सेंटीमीटर होगा और ये हाइट जो होगा ये 30 सेंटीमीटर होगा। ये बाल्टी है, ये बाल्टी मैंने लाया है, लेकिन ये बेसिकली slump cone ऐसे ही दिखता है, नीचे इसका हैंडल नहीं रहता है, बस ये हैंडल को खोल दीजिए, अब जैसे दिखेगा वैसे ही दिखता है slump cone, और ऊपर से भी खुला हो रहता है। एक बेस प्लेट के ऊपर slump cone को रखा जाता है और रखने के बाद जिस डिजायरेबल concrete रेशियो में मैंने मिक्स किया हुआ है उसको एक बाय एक लेयर हम लोग प्लेसिंग करते हैं, जो भी इसको आप समझ लीजिए। तो बेसिकली slump cone का टॉप डाया जो होगा, ये टॉप डाया जो होगा ये होगा 10 सेंटीमीटर का, बॉटम डाया जो होगा ये 20 सेंटीमीटर का, ये हाइट जो है ये 30 सेंटीमीटर का होगा। और, और एक इस्तेमाल किया जाता है एक टैंपिंग रॉड, एक रॉड इस्तेमाल किया जाता है जिसका डायमीटर 16 मिलीमीटर होता है और लेंथ जो होता है वो 600 मिलीमीटर। तो बेसिकली एक टॉप डाया होता है ऐसे, ठीक है, एक बाल्टी जैसा शेप का एक कोन होता है, इसको हम लोग बोलते हैं slump cone. बेसिकली ये slump cone है। slump cone का टॉप डाया जो होगा ये 10 सेंटीमीटर होगा, इसका बॉटम डाया जो है 20 सेंटीमीटर है, इसका हाइट जो है ये 30 सेंटीमीटर है। ऐसे एक बेस प्लेट के ऊपर इसको बिठाया जाता है, है ना, एक बेस प्लेट के ऊपर बिठाया जाता है। ऐसे एक हैंडल रहता है इसको उठाने के लिए, और एक रॉड रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं टैंपिंग रॉड। ये थोड़ा सा गजब शेप का हो गया है, लेकिन इसका टैंपिंग रॉड का डायमीटर 16 मिलीमीटर है और इसका जो लेंथ होगा, लंबाई, वो 600 मिलीमीटर है। बेसिकली किया क्या जाता है, आप कोई भी रेशियो में पहले concrete को मिक्स किए, मान लीजिए आप एम फाइव concrete बना रहे हो तो one is to five is to ten, या फिर मान लीजिए आप one is to, one point one is to one is to two M twenty five बना रहे हो, आप, आप one is to one is to two ratio का एम ट्वेंटी फाइव बना रहे हो, तो वो तो आप ग्रेड स्ट्रेंथ आप जितना, आ, आपका हायर अथॉरिटी से या, या फिर आप ही खुद डिजाइन करके जो निकाले हो कि इतना हमको वाटर देना है, वाटर सीमेंट रेशियो इतना रहेगा, अब, आ, सीमेंट इतना रहेगा, फाइन ग्रेड इतना होगा, कोर्स ग्रेड ये होगा, आप सारा कुछ जांच करके आप उसको मिक्स करने बोले हो। लेकिन बहुत बार क्या होता है, प्रैक्टिकल में कुछ थोड़ा सा चीज आपको अलग हो जाता है, क्योंकि मान के चलो आप कोई ऐसे एनवायरनमेंट में काम करो जहां बहुत हॉट एनवायरनमेंट है, या फिर बहुत ज्यादा एडमिक्सचर ऐड कर देने पर concrete का जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है। concrete का टेम्परेचर बढ़ जाने से जो उसका अंदर का जो वाटर है वो भाप बन जाता है, वेपराइज्ड हो जाता है। तो जो वाटर सीमेंट रेशियो का जो फैक्टर होता है, मान के चलिए 0.4 या 0.45 या 0.5 रेशियो, फैक्टर में आप वाटर सीमेंट रेशियो ऐड किए हो, यानी कि अगर 0.4 रहा वाटर सीमेंट रेशियो फैक्टर, यानी कि इसके साथ आपका अमाउंट ऑफ सीमेंट 0.40 अगर आपका वाटर सीमेंट रेशियो फैक्टर है इनटू अमाउंट ऑफ सीमेंट, यानी कि मान के चलिए आप 100 केजी सीमेंट का काम कर रहे हो तो इनटू 100 यानी कि 400, 400 लीटर आपका पानी ऐड करना होगा। यानी कि water cement ratio factor, water cement ratio factor into amount of cement, दोनों को गुना करके आपको जो मिलेगा that will be the amount of water in litre. ये लीटर में वाटर का अमाउंट है, लेकिन बहुत बार आपको ज्यादा वाटर ऐड करना होता है, workability टेस्ट करना होता है। इन दैट केस आपको देखना होगा कि बहुत ज्यादा अगर हार्ड भी हो जाएगा तब भी दिक्कत है, बहुत ज्यादा एकदम बहुत ज्यादा पानी हो जाएगा, बहुत वर्केबल concrete हो जाएगा तब भी दिक्कत है। अच्छा, वाटर रेशियो बहुत ज्यादा होने पर यानी कि ज्यादा फ्लोएबल concrete होने पर दिक्कत क्या है? अगर मान लीजिए हम मेरा वाटर रेशियो बहुत ज्यादा हो गया और पानी बहुत एकदम गीला गीला सा concrete बन गया, एकदम तरी वाला concrete, तो उसमें क्या हो जाएगा, concrete में जो हेवी पार्टिकल है, हेवी पार्टिकल कौन सा है, कोर्स एग्रीगेट है हेवी पार्टिकल, तो कोर्स एग्रीगेट जो है धीरे धीरे नीचे सेटल करना लगता है। तो इसीलिए वाटर सीमेंट रेशियो मेंटेन करना बहुत जरूरी है। तो पद्धति क्या है, पद्धति यही है कि आप पहले concrete वगैरह सारा कुछ ठीक से मिला लिए, अब चार लेयर में इसको हम लोग डालेंगे। पहले एक लेयर आप डालें, उसके बाद 25 बार आपको याद रखना है, 25 टाइम्स आपको इस टैंपिंग रॉड से इसको स्ट्रोक करना है, ऐसे ऐसे कूचना है ऊपर से, ठीक है। 25 बार दे दिए, फिर एक लेयर डाले आप, फिर 25 बार, फिर एक लेयर डाले, फिर 25 बार, फिर एक लेयर डाले, फिर 25 बार करके ट्रैवल से, जैसे ट्रैवल होता है, जो ट्रैवल, ये जो ट्रैवल होता है जहां से सीमेंट वगैरह सब कुछ लेते हैं हम लोग, उससे पहले ऊपर को हम लोग ठीक कर देंगे, एकदम समान कर देंगे, और धीरे धीरे इस हैंडल से हम लोग इसको उठाएंगे, लिफ्ट करेंगे। लिफ्ट करने के बाद कुछ स्थितियां ऐसे बन सकती है, क्या क्या, नंबर वन स्थिति क्या होगा, या फिर मान लीजिए जैसे उठाइएगा, या तो हो सकता है एकदम एज इट, इसका हाइट कितना है 30 सेंटीमीटर, यानी कि 300 मिलीमीटर आप बोल सकते हो, 300 मिलीमीटर इसका हाइट है। अब 300 मिलीमीटर ही रह जाएगा। हो सकता है बहुत ज्यादा आप उठाए और concrete का शेप भी ऐसे ही रह गया, इसका हाइट ही रह गया उतना ही 300 मिलीमीटर, यानी कि थोड़ा भी कोलैप्स नहीं हुआ, थोड़ा भी नीचे डिफ्लेक्ट नहीं हुआ। इसको हम लोग बोलेंगे जीरो स्लम्प, जीरो स्लम्प बोलेंगे। अगर मान लीजिए केस टू क्या हो सकता है, केस टू मान के चलिए जो डिजायरेबल है सेकेंड केस, मान के चलिए थोड़ा बहुत हुआ, थोड़ा बहुत slump value निकला ऐसे करके, तब इसके बगल में हम लोग प्लेस करेंगे इस slump cone को, slump cone को हम प्लेस करेंगे, टैंपिंग रॉड को हम यहां डालेंगे, सॉरी टैंपिंग रॉड को नहीं, एक स्केल को हम लोग यहाँ पे डालेंगे मेजरमेंट करने के लिए, या और टैंपिंग रॉड को इसका सीधा सीधा लगाएंगे तो कितना हाइट है वो निकल जाएगा। मान लीजिए आया 200 मिलीमीटर, यानी कि 100 मिलीमीटर जो है ये कोलैप्स कर चुका है, 100 मिलीमीटर नीचे डिफ्लेक्ट हुआ है। यही 100 जो है इसको बोलते हैं slump value. तो slump value क्या है? The deflection, the height between और the difference between in height of the slump cone and the deflected concrete, the difference height is known as the slump value. दोनों का जो अंतर है उसको हम लोग बोलते हैं slump value. ये दूसरा से केस हो सकता है। थर्ड केस क्या हो सकता है कि मान के चलिए ये मेरा बेस प्लेट है, एक धार का ऐसे कोलैप्स हो गया और एक धार का ऐसे ही रह गया समान, तो इसको बोलेंगे shear failure. Shear failure, shear failure कब होता है? जब इनअप्रोप्रिएट, इनअप्रोप्रिएट जब कंपेक्शन किया जाता है उसको बोलते हैं शेयर फेलियर। अच्छे से जब मान लीजिए इस तरफ का आप ज्यादा ही कंपेक्ट कर दिए और इस तरफ का आप कंपेक्ट किए ही नहीं, एक ही तरफ कंपेक्शन करने से शेयर फेलियर हो सकता है। चौथा क्या हो सकता है, ऐसा है आपका बेस प्लेट है, जैसे ही आप उसको उठाए, slump cone को जैसे ही उठाए पूरा छितरा गया एकदम, इसको बोलते हैं कोलैप्स। कोलैप्स कब हो सकता है? जब बहुत ज्यादा वाटर डाल दिए हो तब हो सकता है कोलैप्स। कोलैप्स तब कर सकता है। तो ये है मेरा टोटल slump test का डिटेल। अब slump value कौन सा कौन सा होएगा तो आप मानिएगा कि ठीक है, अगर जीरो से आ, आप देखिए चार वैल्यू है, एक होता है very low slump value, low, medium और हाई। क्या क्या है? वेरी लो, लो, मीडियम और हाई। अगर वैल्यू 100 mm से 175 mm आया slump value, यानी कि ये जो slump value मैंने पहले ही बताया कि slump cone का हाइट है 300 मिलीमीटर या 30 सेंटीमीटर, और डिफ्लेक्शन के बाद slump cone को उठा लेने के बाद जो डिफ्लेक्टेड हो जाएगा और उस दोनों में जो अंतर होगा उसको बोलते हैं slump value. तो वो slump value अगर 100 से 175 मिलीमीटर रहा तो उसको बोलेंगे हम लोग हाई slump value. और अगर 50 से 100 के बीच में रहा तब बोलेंगे मीडियम slump value. अगर 25 से 50 मिलीमीटर के तक रहा तब बोलेंगे लो slump value. और अगर 0 से 25 mm तक रहा इसको बोलेंगे वेरी लो slump value.
अब कुछ कुछ चीजें हैं, जैसे अगर नॉर्मल नॉमिनल concrete वर्क के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं या पीसीसी करना है आपको, कहीं पे आरसीसी करना है, वो तो डिपेंड करना है, डिपेंड करता है किस तरह का concrete है आपका, किस तरह का आपका डिजाइन फैक्टर है, आप कहां पे इस्तेमाल कर रहे हो, या फिर आपका concrete का ग्रेड कितना है, वो डिपेंड करता है। लेकिन बेसिकली अगर आप रोड के लिए इस्तेमाल कर रहे हो तो 0 से 50 एमएम रोड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नॉर्मल पाइल फाउंडेशन वगैरह के लिए 50 से 75 या 100 तक इस्तेमाल किया जाता है। हाई concrete के लिए 100 से 150 के बीच में इस्तेमाल किया जाता है बीम वगैरह बांधने के लिए। लेकिन ये फिक्स्ड नहीं है, कोई बोलेंगे नहीं ये मैं 75 मिलीमीटर मैंने इस्तेमाल किया हुआ है साइट पे, तो हो सकता है वहां पे आरसीसी है, हो सकता है बहुत हाई ग्रेड concrete था, हो सकता है एनवायरमेंटल का टेम्परेचर बहुत ज्यादा था, वो कोई फिक्स्ड नहीं है कि एकदम ये है यही है 0 से 25 तो 0 से 25 ही है, तो ऐसा नहीं है। तो फिर से एक बार वाइंड अप कर देते हैं कि slump test जो है बेसिकली ये workability टेस्ट है। इससे आप जांच सकते हो कि आपका जो concrete है जिससे आप काम कर रहे हो उस concrete का workability कैसा है, काम करने की कर्म क्षमता कैसा है, ये आपको पता लग सकता है। बेसिकली workability टेस्ट करने के लिए चार प्रकार का टेस्ट किया जाता है, slump test, compacting factor test, VB test और फ्लो फैक्टर, ये फ्लोटेबल टेस्ट। ठीक है, ये चार प्रकार का टेस्ट इस्तेमाल किया जाता है। Slump test में slump cone का टॉप डाया जो है 10 सेंटीमीटर है, बॉटम डाया 20 सेंटीमीटर है, हाइट 30 सेंटीमीटर है। स्लम्प का जो टेम्परिंग रॉड है इसका डायमीटर है 16 एमएम और लेंथ है आपका 600 एमएम। आपको चार लेयर में आपको concrete को डालना है, 25 बार स्ट्रोक करना है आपको और उसके बाद लिफ्ट करना है। 30 सेंटीमीटर से जितना डिफरेंस में आएगा वही है आपका slump value. बेसिकली चार प्रकार का कंडीशन बन सकता है, या तो जीरो स्लम्प, कोई स्लम्प फॉर्मेशन होगा ही नहीं, इससे आपको क्या पता चल सकता है अगर कोई स्लम्प नहीं हुआ यानी कि जीरो स्लम्प है, उसको आप बोलेंगे कि इसमें वाटर सीमेंट रेशियो बहुत ही कम था, यानी कि वाटर आप बहुत ही कम डाले हो, थोड़ा और वाटर आपको ऐड करना है। थोड़ा सा पहले स्लम्प इस्तेमाल कर लेंगे slump test, उसके बाद हम लोग वाटर को इंक्रीज करते रहेंगे। दूसरा क्या हो सकता है, slump value आ सकता है, ये डिजायरेबल कंडीशन है मेरा। तीसरा क्या हो सकता है, शेयर फेलियर, एक साइड का हो गया आपका जीरो, एक साइड का कोलैप्स कर गया, तो इन दैट केस आपको फिर से slump test करना है सेम concrete से, और इस बार थोड़ा सा कंपेक्शन अच्छे से करना है। चौथा केस क्या हो सकता है, कोलैप्स कर दे सकता है। ये कब हो सकता है, जब आपका बहुत ज्यादा आप वाटर डाल दिए हो तब हो सकता है कोलैप्स। अगले वीडियो में हम लोग समझेंगे कंपैक्टिंग टेस्ट, कंपैक्टिंग फैक्टर और वीबी टेस्ट के बारे में। तो आई होप आप समझ गए होंगे। लेकिन देखिए हर दिन कुछ ना कुछ सीखते रहना चाहिए, हर दिन कुछ ना कुछ जानते रहना चाहिए। इसीलिए आप अगर हर दिन इंपॉर्टेंट civil का एमसीक्यू पता करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो आप डोजुमी को facebook पे फॉलो कर सकते हैं। हर दिन इंपॉर्टेंट एमसीक्यू वहां पे डालते रहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और अगर आप इंपॉर्टेंट civil engineering नॉलेज के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें हम instagram में फॉलो कर सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों का शेयर कीजिए और मिलते हैं अगले क्लास में। अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।